आ, पूरा इंटरव्यू बहुत सरप्राइज सरप्राइज से भरा रहेगा। आ, आपको जब बाहर चेयर पे वेट करने के लिए कहा जाएगा कि ठीक है आपको नेक्स्ट टू आपको कॉल करेंगे इंटरव्यू के लिए, तो रैंडमली जो मेरे साथ हुआ मैं वो आपको बताता हूँ कि सरप्राइजिंगली कोई भी वॉक करते हुए आएगा, रैंडम गाय, और वो आपसे अचानक आके बात करने लगेगा, हाँ और आप कौन हो, क्या है आपका एक्सपीरियंस एंड ऑल, कहाँ कहाँ काम किया, एजुकेशन क्यों, और रैंडम बात करने लगेगा। एंड then उसी बीच में आपको इंटरव्यू के लिए कॉल अंदर से बुला लिया जाएगा। सो uh, मुझे ऐसा लगता है कि वो पार्ट था पूरा इंटरव्यू का कि आपको सरप्राइजिंगली एक कॉल होता है और बाहर से कोई आता है और आपसे बात करने लगता है, यंग गाय। Then फिर अंदर जाते हैं, so hi hello and everything, वो लोग कंफर्टेबल करते हैं। Then after आप सवाल जो हैं आप अपने बारे में बताइए, अपने बारे में बताने के बाद क्यों आप Fellowship को ज्वाइन करना चाहते हैं और स्विच क्यों करना चाहते हैं आप अपने करियर से। उसके बाद इम्पॉर्टेंट कि अगर आपके सामने मान लीजिए एक सिनारियो आता है, सिनारियो आता है कि you have a around forty students, नए स्टूडेंट्स हैं, फोर्टी स्टूडेंट्स हैं और आपको उनके लिए कुछ डिफरेंट करना है, तो कुछ क्या यूनिक लेके आएंगे और उनके जो आपके आइडियाज़ हैं, जिस आइडिया पर आप Fellowship ज्वाइन करना चाहते हो उस आइडिया को कैसे इम्प्लीमेंट करेंगे। तो they want just want to know कि आपकी इम्प्लीमेंटेशन पावर कैसी है। उसके बाद थ्रू आउट the आपके रिज्यूमे को स्टडी किया जाएगा और रिज्यूमे से ही बात की जाएगी। पॉलिसी मेकिंग पर बहुत सारी बात नहीं की गई, क्या पॉलिसी है दिल्ली गवर्नमेंट की, क्या पॉलिसीज हैं, इस पर कोई बात नहीं की गई। रिज्यूमे में से पॉइंटर्स लाइक मुझसे पूछा गया कि ठीक है आप एज अ मीडिया स्ट्रेटेजिस्ट आप अपने आप को बताते हैं, तो आप एज अ मीडिया स्ट्रेटेजिस्ट क्या होता है मीडिया स्ट्रेटेजिस्ट और कैसे काम करता है, उस पर बात हुई। फिर अगर एस सी ई आर टी को प्रमोट करना है as a media planner और स्ट्रेटेजिस्ट, एस सी ई आर टी को प्रमोट करना है तो आप कैसे करेंगे, इस पर बात होती है। एस सी ई आर टी के बाद ठीक है आपके एज ए पॉलिटिकल कंसल्टेंट आपने काम किया तो, तो उसमें क्या यूनिक यूनिकनेस लेके आए थे, क्या आप क्रिएटिव चीज़ें आपने की थी, उस पर बात हुई। Then politics और एजुकेशन क्या एक एक ही चीज़ है या डिफरेंट है और कैसा ये एक साथ परफॉर्म करता है, तो उस पर बात हुई। तकरीबन पच्चीस, अगर एक हेल्थी कन्वर्सेशन गया तो बीस से पच्चीस मिनट जाता है। पच्चीस मिनट के कन्वर्सेशन के बाद it well and, बस इतनी ही ये सारा कन्वर्सेशन रहा, चूंकि डिफरेंट आपके रिज्यूमे के बाहर वो कुछ बात नहीं करेंगे। मैक्सिमम डिस्कशन, जो दो इंपॉर्टेंट सवाल रहेंगे, अपने बारे में बताएं और ये Fellowship क्यों ज्वाइन करना चाहते हैं, और फिर सारी चीज़ें आपके रिज्यूम के आसपास।
हाँ, इंटरव्यू में एक सरप्राइज थिंग और होता है कि चार लोगों का पैनल अंदर बैठा हुआ है, वो आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं और अचानक गेस्ट विजिट के रूप में एक या दो लोग कई बार आपके रूम में एंट्री करते हैं और आपको सुनते सुनते वो लोग आपसे बात करने लगते हैं। मेन पैनल आपसे को सिर्फ सुनता है, ऑब्जर्व करता है, और वो जो आपसे बात करते हैं वो एस सी ई आर टी के कंसल्टेंट हैं, जैसे कि मेरी उनसे बाद में बात हुई तो those are the S C E R T consultant, but वो अचानक से आपके आप बात करने लगते हैं और पूरे इंटरव्यू को टेक ओवर कर लेते हैं। तो कई बार ये स्टूडेंट्स के लिए कंफ्यूजिंग भी हो सकता है कि भाई ये क्यों नहीं बात कर रहे, ये क्यों बात कर रहे हैं। तो उस चीज़ को भी बेटर तरीके से अंडरस्टैंड करना है और आपको एक प्रॉपर रिस्पॉन्स देना है। You will have a moving chair, तो <laughs> उसका बेटर इस्तेमाल कर सकते हैं, सबके तरफ देख के आई कॉन्टैक्ट के साथ discussion, that would be the great conversation.